हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, अभी रसिया और यूक्रेन का युद्ध चल रहा है और पूरे वर्ल्ड मीडिया में अगर आप देखें तो इसकी चर्चा है। लेकिन अगर आपने ये सोचा हो कभी कि इतने सारे स्टूडेंट्स, जो डेली सुनने में आ रहा है कि भारत के इतने सारे स्टूडेंट्स जो हैं यूक्रेन में फंसे हुए हैं, लेकिन मुझे नहीं पता कि जब यूक्रेन और रूस का युद्ध शुरू हुआ उससे पहले हम लोगों को पता था कि हमारे इतने स्टूडेंट्स यूक्रेन में पढ़ने के लिए जाते हैं। तो आज का जो मुद्दा है वो यही है, why is Ukraine is popular education destination among Indian medical students. यानी जो मेडिकल स्टूडेंट्स हैं भारत के, उनके लिए यूक्रेन जो है इतना फेमस एजुकेशन डेस्टिनेशन कैसे बन गया और क्यों है, इसकी क्या वजह है। तो इस वीडियो में हम उन सब पहलुओं पर चर्चा करेंगे कि यूक्रेन में भारत के इतने जो मेडिकल स्टूडेंट्स हैं वो क्यों हैं और क्या इसकी वजह है। देखिए, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, अभी काफ़ी वहाँ पर स्टूडेंट्स को एयर इंडिया की फ़्लाइट से भारत लाया गया है और अभी भी कुछ बचे हुए हैं। तो देखिए, इस ऑपरेशन को नाम दिया गया है Operation Ganga. तो the current situation of Russian invasion of Ukraine has become a major major cause of fear among thousand of students and their parents. However, India's effort to evacuate its citizens from the war zone continue in full swing under Operation Ganga. यानी जो एयर इंडिया की विमान है यूक्रेन से भारत के जो कह सकते हैं सिटीजन्स को और स्टूडेंट्स को लेके आ रहे हैं, उस ऑपरेशन का नाम दिया गया है Operation Ganga. अब जो हमारा मेन क्वेश्चन था, why there are so many Indian students studying medicine in Ukraine. तो देखिए, सबसे जो पहला पॉइंट है वो नंबर ऑफ Indian students. देखिए, आखिर हमें पता होना चाहिए कि अप्रोक्स कितने स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो हमारे देश के यूक्रेन में जाके पढ़ाई कर रहे हैं। तो according to the Ukraine's Ministry of Education and Science, there are around 18,095 Indian students in the country. यानी 18,000 से ज़्यादा स्टूडेंट्स भारतीय यूक्रेन में पढ़ाई कर रहे हैं। और आप देखेंगे 2020 में 24% of its overseas students were from India. यानी अगर देखें 100 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो विदेशी हैं, यूक्रेन में पढ़ने जाते हैं, उसमें से चौबीस, सौ में से 24 जो हैं वो भारत के रहने वाले हैं। अब देखिए, इतने स्टूडेंट्स हैं तो कुछ ना कुछ तो वजह होगी भाई, वहाँ पे एजुकेशन अच्छी होगी या सस्ती होगी, कुछ वजह होगी। तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे ये निकल के आता है, वहाँ पर quality medical education दी जाती है।
अगर यूरोप में बात करें तो देखिए यूरोप में फोर्थ नंबर पे यूक्रेन आता है जो graduate and post graduate specialisation में काम करता है इन फील्ड ऑफ medicine, यानी medicine के क्षेत्र में आप कह सकते हैं कि फोर्थ नंबर पे यूक्रेन आता है यूरोप में। Some of the Ukraine's state-run universities are well known for providing high quality education and Indian parents choose to send their children to these institutions rather than pay a high cost for a lesser known private medical college in India. देखिए भारत में मेडिकल कॉलेजों की भरमार है, जो सरकारी हैं वो आपको पता है कि बहुत कम सीट्स होती हैं और उनको प्राप्त करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। जो प्राइवेट है उनकी डोनेशंस बहुत ज़्यादा हैं और जो कह सकते हैं बहुत बेकार क्वालिटी के भी अगर आप कह सकते हैं कि लोअर क्वालिटी के medicalcollege हैं उनसे बेटर है आप यूक्रेन में जाके करके आ जाओ। Fees are lower than in India, वहाँ पर जो फीस है वो India से काफ़ी कम है। तो देखिए Ukrainian medical college are a good stand for students who are unable to get seats in government colleges और afford the hefty prices charged by the private institutions in India. जैसे मैंने आपको बताया गवर्नमेंट कॉलेज में सीट बहुत कम है तो बहुत कम परसेंटेज ऐसी है बच्चों की जो यहाँ पर सेलेक्ट हो पाते हैं गवर्नमेंट कॉलेज में, और प्राइवेट जो हैं उनकी फ़ीस जो है बहुत ज़्यादा है। तो इस डिफ्रेंशिएट की वजह से अगर मैं बात करूँ in India a student needs ten to twelve lakhs annual fees for this four and half year course and one need to spend around fifty lakhs to complete the course in any private college because not every student can get admission in the government colleges where the fee is around 2 lakh per annum. यानी अगर medicalcollege की बात करें हम तो लगभग लगभग गवर्नमेंट कॉलेज में 2 लाख प्रति ईयर के हिसाब से आप कह सकते हैं कि फीस आती है, यानी लगभग 9-10 लाख में एक बच्चा यहाँ पे मेडिकल कर सकता है। लेकिन अगर हम प्राइवेट की बात करें तो वहाँ पे 50 लाख से लेके 1 करोड़ तक का खर्चा आता है। तो वो इतना ज़्यादा है कि नॉर्मल जो स्टूडेंट्स हैं या उनके पेरेंट्स हैं वो इतना नहीं ले पाते। In Ukraine the annual fee of MBBS course is around 4 to 5 lakhs, यानी MBBS course की जो फीस है यूक्रेन में वो 4 से 5 लाख रुपए है, which is around 3 time lesser compare to the Punjab medical college. अगर मैं पंजाब medicalcollege से कंपेयर करूं तो आप देखेंगे कि उनसे 3 गुना ज़्यादा सस्ती है, 4 से 5 लाख के आसपास मैं MBBS course की फीस बैठती है, तो यानी वहाँ पे काफ़ी सस्ता है। अब आप कहेंगे कि भाई विदेश से हम कुछ करके आए तो भारत में लाइसेंस के लिए क्या करना पड़ता है? जी हाँ, तो उसके लिए एक एग्ज़ाम होता है FMGE, When students return to India with foreign MBBS degree, they must take the National Board of Examination. उस बोर्ड का नाम बताया जिसमें FMGE, foreign medical graduate exam, यानी जो आप फॉरेन से कुछ MBBS की डिग्री लेके आए हैं तो भारत में आपको लाइसेंस लेने के लिए या प्रैक्टिस करने, प्रैक्टिस करने के लिए जो लाइसेंस चाहिए उसके लिए आपको FMGE का एग्जाम देना होगा। नियरली अगर आप देखेंगे हर साल यूक्रेन से जो पा-, पास आउट होके आते हैं 4000 बच्चे ऐसे हैं, स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो medicalcollege का FMGE exam देते हैं। उसमें से हालांकि पास जो है लगभग अप्रोक्स 700 के आसपास पास हो पाते हैं। No entrance exam and instructions is in English only. तो देखिए दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, भारत में अगर आप एंट्रेंस एग्जाम दोगे तो आपको NEET का एग्जाम पास करना पड़ेगा, National_Eligibility_cum_Entranc_Test, और उसके लिए आपको हाई परसेंटेज परसेंटाइल चाहिए as there is stiff competition. और यहाँ पर जैसा हम सभी को पता है कि कंपटीशन जो है बहुत ज़्यादा है। लेकिन यूक्रेन की अगर मैं बात करूँ तो get admission in MBBS course in Ukraine students just need to qualify NEET exam as there is hardly any criteria for a high score. यानी अब वहाँ पर आपको medicalcollege में एडमिशन लेना है MBBS कोर्स के लिए तो आपको केवल NEET का एग्जाम पास आउट करना है, यानी NEET क्लियर करना है। जबकि भारत में क्या है, NEET क्लियर करने के साथ साथ आपको उसमें हाई परसेंटाइल आने चाहिए क्योंकि यहाँ पर कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। A student said that the number of students appearing in NEET is much higher than the seats available. यानी सीट्स जो है बहुत कम होती हैं और उसके साथ में आप देखेंगे ये जो यहाँ पे कंपटीशन है बहुत ज़्यादा है, स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा अपीयर होते हैं। And those who can not secure a seat they can opt for Ukraine which is cheaper too. और जो यहाँ पर कह सकते हैं अपनी सीट सिक्योर नहीं कर पाते हैं, जैसे मैंने आपको बताया गवर्नमेंट कॉलेज में और प्राइवेट में फीस बहुत ज़्यादा होती है, तो वो कोर्स ट्राई करते हैं, ऑप्ट करते हैं यूक्रेन के लिए, और वो सस्ता भी है। और देखिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, जो MBBS की लैंग्वेज है या मेडिसिन की लैंग्वेज है यूक्रेन में वो इंग्लिश है। Students also remark that because English is the media for instruction, it is simple for them and that they do not have to worry about learning a foreign language as they would if they were in another nation. देखिए हमारे यहाँ भी आप देखेंगे जो नॉर्मली कम्युनिकेशन की लैंग्वेज है MBBS कोर्स के लिए वो इंग्लिश ही है। अगर आप किसी दूसरी फॉरेन कंट्री में जाएंगे तो आपको वहाँ पर एक फॉरेन लैंग्वेज के लिए अलग से सीखना पड़ेगा, बट जब इंग्लिश ही आपका मीडियम वहाँ पे भी है तो Indian students के लिए ये ईजी हो जाता है कि वहाँ पर एक एक्स्ट्रा जो लैंग-, फॉरेन लैंग्वेज है वो लर्न करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। तो ये सबसे एक बेनिफिट आप देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर कितने बेनिफिट आपको पता चले। देखिए ये काफ़ी सस्ता है, नंबर दो, मीडियम जो है वो इंग्लिश ही है, तो फॉरेन लैंग्वेज ज़्यादा सीखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। उसके बाद आपको NEET एग्ज़ाम केवल पास करना है, कोई एंट्रेंस एग्ज़ाम वहाँ पे नहीं होता है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ थी, यहाँ पे आने के बाद उनको एक FMGE का एग्ज़ाम पास करना पड़ता है और फीस जो देखेंगे आप India के कंपेयर टू में काफ़ी कम है। तो ये सारी चीज़ों की वजह से है और वहाँ पर एक Quality education है, WHO द्वारा मान्यता प्राप्त और यूरोप में सभी वहाँ पर जो मेडिकल्स में हैं इन डिग्री को मानते हैं। तो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट यही वजह है कि भारत के लगभग 18 से 20 हज़ार स्टूडेंट्स जो हैं यूक्रेन में जाके मेडिकल्स की पढ़ाई करना प्रेफर करते हैं rather than Indian private institutions. तो यही वजह है कि अभी जो आप देख पा रहे हैं कि Operation Ganga के तहत स्टूडेंट्स को यूक्रेन से लाया जा रहा है और अभी भी जो वहाँ पे फंसे हुए हैं पूरी कोशिश की जा रही है कि उनको भारत लाया जाए। देखिए कैसी लगी ये जानकारी ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।